नेक्स्ट वीक मार्केट के लिए बहुत क्रूशल है, मेक और ब्रेक। नेक्स्ट वीक में ये डिसाइड हो जाएगा कि ये ट्रेंड कंटिन्यू रहने वाला है या रिवर्सल की शुरुआत हो चुकी है। ये शॉर्ट वीडियो बना रहा हूँ कि कल क्या हो सकता है मार्केट में मंडे को, और ओवरऑल इस वीक में क्या हो सकता है, ठीक है। और इसमें एक बहुत ही सिंपल इंडिकेटर का यूज़ करूँगा, बट बहुत इफ़ेक्टिव होता है रिवर्सल ट्रेड करने के लिए। देखो, दो रेड कैंडल बनी है वीकली पर, आप जितने भी टॉप्स उठा के देख लो, इनमें रिवर्सल की शुरुआत हुई है दो रेड कैंडल से, है ना। वीकली चार्ट है ये Nifty का, दो रेड कैंडल से शुरुआत हुई है, है ना, कोई भी बड़ा करेक्शन, ठीक है, स्पेशली लाइफ टाइम हाई से। तो हम दो रेड कैंडल बना चुके हैं। तीसरी भी अगर बड़ी बनती है इस तरह की, है ना, या छोटा बाउंस बैक आता है या क्या है, वो बात कर लेते हैं क्या सिनेरियोज हो सकते हैं। बट थोड़ा सा सिंप्लीफाई करें हम ट्रेडिंग को और समझने की कोशिश करें कि क्या चेंज हुआ है मार्केट में, ठीक है, क्या चेंज हुआ है और क्या प्रोबेबिलिटीज़ हैं मंडे के लिए और इस वीक के लिए। मैंने बहुत एक आध महीने पहले ही पोल किया था ना, what according to is a better leading indicator in trading. तो आप में से लगभग 45% लोगों ने आंसर दिया था वॉल्यूम्स, ठीक है। तो अगर हमको लीडिंग इंडिकेटर देखना है रिवर्सल के लिए तो हमको वॉल्यूम एक्टिविटी पे नज़र रखना पड़ेगी, और वॉल्यूम एक्टिविटी ट्रेडिंग व्यू में बहुत सारे टूल्स हैं, इंडिकेटर्स हैं जो वॉल्यूम इंडिकेटर हैं। उनमें से एक वॉल्यूम इंडिकेटर मैं आपको अभी बता रहा हूँ जो लगभग लगभग पिक्चर क्लियर कर रहा है कि अगले हफ्ते क्या होने वाला है, ठीक है। इससे सिंपल मतलब कुछ नहीं हो सकता ना, इससे सिंपल वीडियो हो ही नहीं सकता <laughs> इस, आ, नेक्स्ट वीक के लिए या मंडे के लिए, ठीक है। तो जिस इंडिकेटर की मैं बात कर रहा हूँ, वॉल्यूम इंपॉर्टेंट हो जाते हैं ना। आप देखो वॉल्यूम का खेल देखो, आप यहाँ पे कितने छोटे-छोटे वॉल्यूम के साथ मार्केट जा रहा था, है ना। ऑन एन एवरेज वॉल्यूम देखें हम यहाँ से पूरा देखें तो ये यहीं कहीं इतना होता है ना, यहाँ कहीं एवरेज अगर देखें तो। लेकिन आप देखो कि पिछले कुछ दिनों से टावर थोड़े बढ़ गए हैं, है ना। एक यहाँ ग्रीन बढ़ा था जब ये लाइफ टाइम हाई बना था इस दिन, ठीक है। तो बहुत सारे शॉर्ट कवर हुए थे, 19,011 का हाई बनाया था, तो एक बड़ी ग्रीन कैंडल बनी थी, ये एम एस सी आई रीबैलेंसिंग ये सब है ना। तो वॉल्यूम इंपॉर्टेंट हो जाते हैं जब मार्केट का टॉप बनने वाला हो या बन चुका हो और रिवर्सल हो रहा हो, है ना। इसीलिए ये रेड कैंडल में बड़े वॉल्यूम आपको कंपैरेटिवली दिख रहे हैं। तो जिस इंडिकेटर की मैं बात कर रहा हूँ देखो, जब हम ट्रेंड को ट्रेड करते हैं तो एक सिंपल मूविंग एवरेज से भी काम चल जाता है या एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज, लेकिन जब रिवर्सल होते हैं तो वॉल्यूम एक्टिविटी बढ़ जाती है। तो ये जो इंडिकेटर मैं आपको बता रहा हूँ ये है वॉल्यूम वेटेड एवरेज प्राइस, ठीक है। इसका कैलकुलेशन वगैरह समझाऊंगा, थोड़ा लंबा हो जाएगा। इस पर मैं पेट्रियन पे एक डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा, बहुत बहुत ज़बरदस्त इंडिकेटर है ये भी, ठीक है। फ़र्क इसमें क्या है, फ़र्क इसमें क्या है, वी वैप सेलेक्ट हो गया, रुको, volume weighted moving average, moving average है ना, इसकी बात कर रहा था, गलती से सेलेक्ट हो गया था। वी वैप है, वी वैप के बारे में बता चुका हूँ मैं पब्लिक लाइव स्ट्रीम में पिछले साल दिसंबर से मार्च तक, ठीक है। इसकी डिफ़ॉल्ट वैल्यू ही रहने देते हैं ट्वेंटी पीरियड का, है ना, ट्वेंटी डे का वॉल्यूम वेटेड एवरेज प्राइस है। अब ये नॉर्मल एवरेज से इसमें क्या अलग होता है मैं आपको मोटा-मोटा बता देता हूँ। जो नॉर्मल एवरेज कैलकुलेट करते हैं वो क्लोजिंग प्राइस के बेसिस पे होता है, है ना। जो भी क्लोजिंग प्राइस है उसको, जैसे पिछले पाँच कैंडल का मूविंग एवरेज देखना है, उस पाँच का कैंडल का क्लोज ले लो, डिवाइडेड बाय फाइव हो गया। लेकिन volume weighted moving average calculate करता है वॉल्यूम को भी, मतलब इस कैंडल का वॉल्यूम अगर ज़्यादा है, ठीक है, तो इसका वेटेज ज़्यादा लेगा, है ना। मतलब इसकी क्लोजिंग वॉल्यूम कंसिडर करके इसकी क्लोजिंग लेगा और वेटेज इसके आसपास रहेगा। मतलब इसके आजू बाजू कैंडल का अगर वॉल्यूम कम है, है ना, और इस दिन जो प्राइस है उसके आसपास वॉल्यूम, उसके आसपास वेटेड वॉल्यूम एवरेज प्राइस घूमेगा, है ना, क्योंकि वॉल्यूम बढ़े रहे हैं इसमें, ठीक है। तो यहाँ पे जब वॉल्यूम एक्टिविटी बढ़ जाती है तो volume weighted moving average important हो जाता है ना। जैसे मैंने बताया, मैं पेट्रियन पे इसका वीडियो अपलोड कर दूंगा, एग्जैक्ट क्या फार्मूलाज है, क्या कैलकुलेशन है, बिल्कुल ठीक है। क्लोजिंग प्राइस मल्टीप्लाइड वॉल्यूम लेता है ये, उनको ऐड करता है हर कैंडल को, डिवाइड बाय जो भी पीरियड ले रहा है उसका वॉल्यूम, ठीक है। वो डिटेल में बताऊंगा, उसमें जाने की अभी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो volume weighted moving average market ने अपना तोड़ दिया है। कब तोड़ा है? दो अगस्त को, ठीक है। आप ये देखो जब से अब ट्रेंड शुरू हुआ है कितनी खूबसूरती से यहीं पर इसने वॉल्यूम वेटेड मूविंग एवरेज पे ही सपोर्ट लेता रहा, है ना। और जब यहाँ था तब तो मैं बिल्कुल वीडियो बना रहा था स्टैंडर्ड डेविएशन वाले कि भैया कॉल ले लो, कॉल मतलब होना ही चाहिए, नंगे साफ हो जाओगे, है ना। ज़िंदगी भर मार्केट को गाली दोगे, सबको भगवान को गाली दोगे और दो चार मुझे भी गाली देंगे, है ना।
वो क्रैश वाले थंबनेल देख के। तो यहाँ पे होना ही चाहिए कॉल्स, तो जिन्होंने लिए हैं उन्होंने बढ़िया यहाँ पे प्रॉफिट बुक किए हैं, है ना, बिल्कुल स्टैंडर्ड डेविएशन की थर्ड लाइन पर, यहीं पर टच किया था इसने स्टैंडर्ड डेविएशन, ये मैं आपको दिखा चुका हूँ कई बार, ठीक है। यहाँ पे कॉल्स वॉल्स में लगभग सारे प्रॉफिट बुक और टॉप पे शॉर्ट उन्हीं कॉल के पैसों से, ठीक है, मामा के घर से नहीं लाने थे, यहाँ पे जो कॉल लिए है ना उन्हीं के पैसे, ठीक है। यहाँ पे अच्छे खासे लोगों ने पोल भी दिखाया था मेंबर्स का आपको, किसी ने तीन गुना कर लिया कॉल में प्रॉफिट, किसी ने पाँच गुना, किसी ने दस गुना भी कर लिया, ठीक है। बट सबने कुछ ना कुछ मेंबर्स ने प्रॉफिट किया, कुछ शायद पता नहीं दस परसेंट से भी कम थे जो जो नेकेड थे शायद, है ना। वो पोल मैंने आपको दिखाया पहले भी। तो ये था, यहाँ पे कितनी खूबसूरती से सपोर्ट लेता रहा और अब इसने ये तोड़ दिया है, है ना, तोड़ दिया। और आज की डेट में अभी ये नाइनटीन सिक्स ट्वेंटी फाइव पर है। तो मंडे को देखो, एक ख़ास बात यह है कि जब भी volume weighted average price, volume weighted moving average, है ना, वी वैप होता है वो, कंफ्यूज मत होना, वी डब्ल्यू एम ए है ना, वॉल्यूम वेटेड मूविंग एवरेज, तो ये जब भी टूटता है ना तो मार्केट फिर रेंज वेंज में नहीं रहता, फिर वो तेज़ी से ही गिरता है, ठीक है। तो अगले हफ्ते बहुत हाई चांसेस हैं बड़ी रेड कैंडल के, ठीक है। हम थोड़ा सा बैक ट्रेस कर लेंगे, बट ये एक हो सकता है कि कल या परसों में एक छोटा सा बाउंस नाइनटीन सिक्स हंड्रेड की तरफ मिल जाए, और गलती से ये मिल जाए कि अब ये काम करेगा रेजिस्टेंस का बहुत ज़ोरदार, है ना, जैसे ये सपोर्ट का काम कर रहा था ना बड़े ज़ोर से, ठीक है, अब ये काम करेगा रेजिस्टेंस का अगर ट्रेंड रिवर्स हो चुका है तो। ये टूटने के बाद ये ऊपर जाए, ऐसे बहुत रेयर इंस्टेंसेस दिखते हैं, है ना, जाए भी तो टिकता नहीं है। तो हम थोड़ा सा ये वॉल्यूम वेटेड मूविंग एवरेज की हिस्ट्री देख लेते हैं अक्टूबर 21 से, ठीक है। जब भी इसने तोड़ा है तो क्या हुआ है, देखो यहाँ तोड़ा था 28 अक्टूबर को, ठीक है, तोड़ा, उसके बाद इसने कुछ दिन इस पे इसके पास आया, यहाँ रेजिस्टेंस लिया, क्रॉस भी किया, और उसके बाद देखो फॉल, मतलब बेस्ट जब ये तोड़ा ना तो बेस्ट अपॉर्चुनिटी शॉर्ट करने की यहाँ पे रीटेस्ट पे बनी थी। ये इवन यहाँ भी करते तो कोई फ़र्क नहीं है ना, अगर दूर के महीने का कर रहे हैं तो, ठीक है। तो एक बाउंस तो यहाँ आ गया था, उसके बाद फॉल देखो आप, देखने लायक था, एक बाउंस आया यहीं कहीं पे, फिर रेजिस्टेंस लेके फॉल देखो, जब ये टूटता है तो कितनी तेज कैंडल बनती है ना। यहाँ पे वीकली इंट्राडे ट्रेडिंग बहुत ज़बरदस्त हो जाती है, मतलब बहुत बड़े रिवॉर्ड मिलते हैं। यहाँ देखो, यहाँ तोड़ा, इसमें तो बाउंस भी नहीं लिया इसने जनवरी में, और ये बड़े फॉल हैं। ये कहाँ से तोड़ा था इसने, ये सेवनटीन एट हंड्रेड के आसपास तोड़ा था और दो तीन सेशन में ही सिक्सटीन, मतलब दो तीन दिन में ही हज़ार पॉइंट। फिर ये ऊपर गया, यहीं पे रेजिस्टेंस लिया, यहीं रेजिस्टेंस लिया, रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस, और कितनी तेज फॉल आता है, ठीक है। और जब ये इतनी बड़ी ग्रीन बन जाए इसके ऊपर तो एक अच्छा बाउंस मिलता है। ये देखो यहाँ तोड़ा, रेजिस्टेंस लिया, कितने तेज फॉल आते हैं, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा गैप डाउन से इस बार तो घुस गया, ठीक है। यहाँ थोड़ा इसके आसपास घुमा और फिर एक तेज फॉल, ठीक है। यहाँ तोड़ा तो पलट के नहीं देखा, दो तीन चार दिन रेंज में रहा, फिर ये भी अच्छा खासा फॉल था यहाँ से अट्ठारह छः सौ से सत्रह सात सौ आठ सौ, ठीक है। देखो यहाँ तोड़ा, बड़ी रेड कैंडल, ठीक है, बड़ी रेड कैंडल, ठीक है। तो जब भी ये तोड़ता है आप देखो कि मार्केट फिर बाउंस बड़ा मुश्किल से देता है, है ना। और गलती से अगर दे दे तो मौका नहीं छोड़ना। तो अगले हफ्ते की पिक्चर एकदम क्लियर है। मंडे या ट्यूसडे अगर ये बाउंस मिल जाए तो भैया बियर मार्केट पोर्टफोलियो अगर मिस हो गया है तो सोचा जा सकता है। अपन तो भैया यहाँ पे बैठे हैं, है ना, पहले से बता के, पहले से यहीं से बता दिया था कि यहाँ तक राइड करूँगा, है ना, थर्ड डिवीजन तक। और यहाँ पे कॉल वॉल में बुक करके मेंबर्स पोल किया कि भैया कितने लोग शॉर्ट हो टॉप पर, सत्तर परसेंट, है ना। तो ये है। तो लेकिन यह है कि यहाँ पर बाउंस आता है तो अगर मिस हुआ है या इवन मेरा, मैंने Money Management trades किए हैं कुछ, तो यहाँ पे काफ़ी पैसा फ्री हुआ है, वो उसको रीडिप्लॉय करने का सोचूंगा यहाँ आता है तो। अदरवाइज़ चांसेस बहुत हाई हैं कि आ, कल ही मार्केट बहुत ज़ोरदार तरीके से गिरे, है ना। कल या परसों में दो तीन दिन में एक हल्की सी कैंडल बना ली, थोड़ा सा और हल्का फुल्का बाउंस दे दे उन्नीस छः सौ तक, वो भी बड़ा मुश्किल लग रहा है मुझे तो, है ना। मैंने कल वीडियो में बोला था मार्केट का अब ऊपर जाना उतना ही मुश्किल होगा जैसे डूबते का सांस लेना मुश्किल होता है। तो अगर ये आ जाए तो ठीक, अदरवाइज़ तो भैया नीचे की जर्नी रेडी है। जब भी इसने तोड़ा है, खेला हो गया है मार्केट में। इससे सिंपल इंडिकेटर फ़िलहाल वॉल्यूम का नहीं है। ऑब्वियसली अकेली चीज़ नहीं देखी जाती, और भी साथ में चीज़ें देखी जाती हैं, वो सब डिस्कस करूँगा अभी तो लंबा हो जाएगा। और मैंने ऑलरेडी आपको बताया भी है ना, यहाँ पे हम बहुत सारी चीज़ें को शेयर की हैं। ये हम फर्स्ट डिवीजन तोड़ चुके हैं ना, यहाँ की जर्नी शुरू हो गई है ये मीन की। और भी चीज़ें देखते हैं, जैसे मैं बताया volatility indicators, trend indicator, momentum indicator सब पॉइंट आउट कर रहे हैं नीचे की तरफ। ठीक है, मुझे लगता है एक या दो दिन बचे हैं और वो भी शायद ना बचे हैं, और बहुत तेज़ी से हम नीचे आ सकते हैं। फॉल कितना बड़ा आता है ये आप खुद लगा के देखो, है ना, ये इंडिकेटर लगा के देखो, फॉल छोटे मोटे नहीं आते, हज़ार पॉइंट, है ना, बड़े ही फॉल आते हैं। जब भी ये वॉल्यूम वेटेड मूविंग एवरेज टूटता है बड़े फॉल आते हैं और जल्दी आते हैं, है ना। यहाँ थोड़ा सा टाइम लग गया था, बट ठीक है यार, एक दो तीन हफ्ता वेट करने में कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो ये शॉर्ट वीडियो था आपको बताने के लिए कि भाई कॉम्प्लेसेंट मत रहो, है ना। बाइंग में बहुत लोग कॉम्प्लेसेंट है, थोड़े बहुत बाउंस आएँगे, वापस लोग आएँगे, अरे रे रे कहाँ हो गया क्रैश, कहाँ है कहाँ है इतने में, है ना, और वहीं से मार्केट फेल दिया जाएगा। तो बाउंस हो जाए खुश हो जाना, हाँ नाच लेना। और ये एक चीज़ याद रखना, और स्टडी के पास बीस हज़ार कॉल पड़े हैं, ये सब फेल हो गया ना सारी स्टडी, और मार्केट इक्कीस हज़ार पहुँच गया, ठीक है। तो तुम क्रैश क्रैश चिल्लाते रह जाओगे और हम नाचेंगे तुम्हारे मुंह पर, ठीक है। ट्रेडिंग में वर्स्ट को हैंडल करना आना चाहिए, सब चीज़ें फेल हो सकती हैं, ठीक है, सब चीज़ें फेल हो सकती हैं, मार्केट है कुछ भी हो सकता है। तुम्हारे पास वो स्किल्स हैं क्या कि गलत हो गए तो सरवाइव कर पाओगे? जुए में तो इस कोई स्किल नहीं चाहिए, पुट लो चल गया तो प्रॉफिट, कॉल लो चल गया तो प्रॉफिट। बात यह कि तुमने पुट लिया और नहीं चला तो ऊपर मार्केट भाग गया, तो तुम रिस्क मैनेज किया है क्या? कुछ सोचा था इंश्योरेंस वगैरह के भैया लुट ना जाऊं, बर्बाद ना हो जाऊं, तो ये चीज़ है ना। ये सब स्टडी अपनी जगह, risk and management, risk and money management अपनी जगह है, ठीक है। इस पर मैं सोच रहा हूँ वॉल्यूम वेटेड मूविंग एवरेज और इससे रिलेटेड जो दो और दो या तीन और इंडिकेटर्स हैं जिनके कॉम्बिनेशन को यूज़ करके रिवर्सल ट्रेड किए जाते हैं, उसका वीडियो मैं कोशिश करूँगा इस हफ्ते पैट्रियन पे अपलोड करूँ, ठीक है भाई। गुड नाइट, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। Live Market में कनेक्टेड रहो, हो सके तो कल, अ, मेंबर्स लाइव आने की कोशिश करूँगा, आऊँगा जहाँ तक है कल, क्योंकि जो मनी मैनेजमेंट काफ़ी सारा जो करना था वो फ्राइडे को, अ, फ्राइडे नहीं थर्सडे को ज़बरदस्त तरीके से कर लिया, तो अभी सब सेट है। और ये जो बाउंस आया फ्राइडे, या अगर कल थोड़ा बहुत आ जाता है तो ये तो बहुत ही बढ़िया बात रही। ये जो पैसा फ्री हुआ है मनी मैनेजमेंट का उसको यूज़ करूँगा, ठीक है। कैसे कर रहा हूँ क्या है वो सब Live Market में ही डिस्कस होगा। चलो भाई, गुड नाइट।